हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई यूट्यूब चेलम दोस्तो आज हम आपको बताएंगे कि आप अपने दातों का और मसूडों का दर्द किस तरीके से दूर कर सकते हैं दात में दर्द का होना बहुत दर्द भरा होता है ये दर्द बहुत कतरनाग होता है और इसकी वज़ा से हमारा जीवन ही बिगर सा जाता है क्योंकि जीने के लिए खाने ज़रूरी होता है और हम जो कुछ भी खाता है वे मूँ बन दातों के जरीए ही खाता है तो इसलिए दात में दर्द का इलाज वा अपचार करना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों बीते समय में इनसान के दात सो साल तक की उमर तक भी नहीं प्रोब्लम करते थे इतनी उमर होने के बावजूद भी उनके दातों में कोई प्रोब्लम नहीं आती थे और हमारे दात और दाड तीस साल में ही दर्द करना शुरू करते थे तो फिर क्या वज़ा होगी, उनके दाथ इतनी उमर तक भी सही सलामत रहते थे इसके पीछव बज़ा है नेशुरल लाइफ इस्टाइल, वे लोग प्रकरतिक के साथ जीवन जीते थे और हम आज के समय में प्रकरतिक से दूर हट कर चलते हैं इसके बज़ा से हमारे दाथों में सारी प्रोब्राम आती है मसूरू की सूजन एक बहुत ही आम समस्या है इससे बहुत तकलीफ होती है इससे बुरूष करने और खाना चबाने में भी कटिना आती है तो इसमानोरे तो मसूरू से खून भी आने लगता है तो दोस्तो इसी प्रोब्रम को लेके आज हम आपके सामने एक एज़ी चीज बताएंगे जिसको इस्तमाल करने से दाथों गदाग और मसूरू की सूजन बिल्कुल खतम हो जाएगी दोस्तो इसको देख लिए यह है तुम्परू इसको नेपाली धनिया भी बोलते हैं तुम्परू को विविन भाषों में विविन नामों से जाना जाता है आयूर विवेंद में इसे तुम्परू, शीषडफल, मामुनी, शुलगन, अंदर बोलते हैं दोस्तो इसको इस्तमाल करने का तरीका ऐसा है आपको इन्हें थोड़े से लेना है दोस्तो तुम्परू के भी आपको इतने लेना है और अपने मुह में रख लेना है दाटों के नीचे और इन्हें हलका हलका चबाना है और जो पानी आपके मूह में आएगा उसको आपको ठुकते रेना है आपको कम से कम यह 10-15 मियर तक अपने मूह में रखना है दोस्तो इस उपाय को आपको शरीफ तीन दिन करना है और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना ना बूलें